फ्रेंड हमारे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स ने मुझसे पूछा था कि RC प्लेन को कैसे उडाते हैं उस पर प्लीज एक वीडियो बनाइए तो आज मैंने डिसाइड किया है कि आपको बताऊंगा RC प्लेन कैसे उडाते है याने remote से कैसे control करते हैं एक RC plane तो basically दोस्तों यहाँ पर जो remote है that doesn't matter कि आपके पास कौन सा remote है क्योंकि controls जो होते हैं वो उसके अंदर same ही होते हैं इसे mod 2 remote कहते हैं mod 2 मतलब आपकी जो left hand side की जो stick रहेगी वो throttle और radar की रहेगी और right hand side की जो रहेगी वो elevator और aileron की रहेगी अब throttle, rudder, elevator, aileron क्या होता है उसका attention मतलो वो मैं आपको बता दूँगा ये switches को फिलाल के लिए छोड़ देते हैं concentrate करते हैं सिर्फ ये वाली sticks पर तो plane में दोस्तों आपने देखा होगा कि control surfaces रहते हैं plane की wings में लगे होते हैं aileron और plane की पिछले side याने जो tail होती है महाँ पर होता है एक vertical stabilizer और एक horizontal stabilizer तो vertical stabilizer में लगा होता है rudder और horizontal stabilizer में लगा होता है elevator wings की अगर बात करो तो जो ailerons होते हैं वो plane को left and right roll करने में help करते हैं आप वीडियो में देख सकते हो similarly जो tail side में horizontal stabilizer होता है जिसके अंदर लगा होता है elevator वो plane को up and down pitch में help करता है याने plane को उपर लेके जाना और नीचे लेके आना और जो vertical stabilizer होता है friends वो plane को left and right yaw axis करने के लिए help करता है तो aileron होता है roll के लिए elevator होता है pitch के लिए और rudder होता है yaw के लिए इसकी speed आप यहां से ज्यादा और कम कर सकते हो यह total मैंने आपको 4 channels बता है friends सबसे पहला channel जो होता है plane में वो होता है aileron का याने roll का आप देख सकते हो यह हो गया left roll क्योंकि आपके left में जा रहा है और यह हो गया right roll क्योंकि आपके right में जा रहा है उसके बाद अगर plane को up and down लेके जाना है यानि उपर और नीचे लेके जाना है तो हम control करेंगे elevator stick से तो यह होता है channel number 2 अगर इसे नीचे खेजते हैं तो elevator उपर जाता है जिसकी वज़े से plane भी उपर जाता है उपर धगेलते हैं तो elevator नीचे जाता है जिसकी वज़े से plane भी नीचे जाता है अगर आप इसे उपर करते हो तो इसका मतलब यह नहीं कि plane उपर जाएगा और इसे नीचे करते हो तो इसका मतलब यह नहीं कि plane नीचे जाएगा उसके बाद बात करते हैं rudder की rudder left याने plane जो है जब आप टेक ओफ कर रहे हो फूल भी नहीं लाइक 80-90% आपको रखना है कोई अगर maneuver कर रहे हो याने vertical उसको लेके जा रहे हो या अगर आपको roll करना है आपको loop करना है तो उस ताम आप full throttle डखके for 5 seconds maximum speed बढ़ा के आपका जो भी maneuver है वो कर सकते हो throttle को आपको 60-80% के बीच में ही रखना है during the flights to save the battery otherwise आपकी battery जल्दी जल्दी drain होगी और mostly battery अगर drain हो जाती है तो उसकी वज़े से plane के ESC भी खराब हो सकती है motor भी खराब हो सकती है और main चीज बैटरी भी खराब हो सकती है trims तो trim याने आप यहां पर यह वाला graph देख सकते हो अगर मैं इसे उपर करता हूँ तो यह हो गया elevator का down trim याने elevator जो है इसके according अब खुद की जो level है वो adjust करेगा अगर आप plane हवा में उडा रहे हो अगर आपको लगता है कि हमने जब stick छोड़ दी है याने plane स्ट्रेट नहीं जा रहा है थोड़ा उपर उपर जा रहा है तो उस समय में आप pitch down कर सकते हो इस trim का use करके जिसके वजह से plane जो है वो level flight करेगा similarly opposite अगर आपको लगता है कि control stick छोड़ने के बाद plane जो है वो नीचे की तरफ जा रहा है elevator, aileron, rudder, यह वाला channel, fourth और throttle throttle को mostly हम यूज नहीं करते हैं लेकिन यह तीनों को हम जरूर यूज करते हैं एक, दो और तीन अभी दो टाइप से लोग plane fly करते हैं यानि stick को पकड़ते हैं एक तो ऐसे pinch करके और एक तो ऐसे simply tip पर तो मैं जब भी fly करता हूं मैं हमेचा टिप का यूज करके fly करता हूं कुछ लोग होता है जिने यह वाला grip comfortable होता है जो ऐसे-एसे करके plane को fly करते हैं तो आपको आपके according जो भी comfortable grip है वो find out करनी है अगर आपको लगता है कि इससे मेरा plane का जो movement है वो ज्यादा हो रहा है aggressive हो रहा है तो आप यह वाला चीज भी try कर सकते हो किसी किसी के लिए यह comfortable है और किसी किसी के लिए यह comfortable है so once again revise करते हैं यहाँ पर यह है first channel aileron जिससे plane roll होता है left side right side आपको वीडियो में भी दिख रहा होगा second channel है elevator का जिससे plane up and down जाता है धान रखना दुस्तो up and down उसके बाद में rudder your axis के लिए यह mostly हम use करते है plane अगर crosswind में take off ले रहा है या crosswind में land कर रहा है और basically plane जब भी turn करना होता है यानि हम जब aileron देते हैं और elevator देते हैं mix करके turn में तो उस समय में भी हम rudder का use करते हैं for a perfect turn जैसे अभी हम left turn ले रहे हैं plane का तो मैं करूंगा इसे left, थोड़ा सा pitch up और left rudder जिससे plane जो है वो proper turn लेगा अगर मुझे right turn करना है तो मैं दूंगा right aileron, pitch up and right rudder अगर आपके plane में rudder function ही नहीं है तो आपको सिर्फ aileron और elevator का use करके turn लेना है जैसे यह हो गया left turn और यह हो गया right turn so this is only when your plane has three channels one two and three third channel होता है throttle अगर आपका plane four channel plane है तो उस समय में आप rudder का भी use करो so friends कैसा लगा यह वीडियो जिसमें आपको मैंने basic knowledge दिया है कि plane को fly करने में यह जो sticks है वो कैसे हमें help करती है next आने वाले वीडियो में मैं आपको और इसका deep knowledge दूंगा जिससे आपको पता चल जाएगा कि अलग-अलग wind conditions में अलग-अलग places में कैसे plane को उडाते हैं तो यह कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताना अगर कोई related doubt होगा इस वीडियो से तो भी आप कमेंट में पूस सकते हो चलो मिलते हैं next वीडियो में